The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इस बात की चर्चा करने वाले हैं कि यूपी टेट और सुपर टेट इन दोनों परीक्षाओं के लिए क्या आपका जो सिलेबस है वो मात्र 30 दिनों में ख़त्म किया जा सकता है अथवा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से हम लोग मात्र 30 दिनों का टारगेट लेके चले हैं कि जो आपका यूपी टेट में 30 नंबरों की गणित आती है और सुपर टेट में 20 नंबरों की गणित आती है, उस पूरे सिलेबस को मात्र 30 दिनों में हमें ख़त्म करना है। तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले हम लोग पहले कुछ चीज़ों को जान लेते हैं। जैसे कि यूपी टेट में आपके तीन तरह के अभ्यर्थी होते हैं। पहले टाइप के वो अभ्यर्थी होते हैं जिनका 25 से 30 नंबर आता है, तो 25 से 27 किसी का आता है, किसी का 28, किसी का 29 नंबर आता है। तो ये सारे ऐसे अभ्यर्थी होते हैं जो दूसरे वनडे एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं। जैसे कोई पुलिस की तैयारी कर रहा है, कोई एसएससी की तैयारी करता है, कोई बैंक की तैयारी करता है, कोई यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी करता है। तो ऐसे सारे अभ्यर्थी बीएड करने के बाद या बीटीसी करने के बाद फिर शिक्षक भर्ती में आते हैं, तो उनकी गणित पहले से ही बहुत ज़्यादा तैयार होती है। तो इस प्रकार इनके हमेशा 25 प्लस नंबर आते हैं यूपी टेट की परीक्षाओं में, ठीक है। दूसरे टाइप के वो अभ्यर्थी होते हैं जिन्होंने गणित के 2 4 5 जो सब्जेक्ट सिलेबस है आपका, जो 2 4 5 चैप्टर हैं उनको थोड़ा बहुत पढ़ लिया है, बाकी के चैप्टर इन्हें बहुत ज़्यादा कठिन लगते हैं, तो उनके 15 नंबर, 16 नंबर, 17 नंबर, ये कभी-कभी 20 नंबर तक या 22 नंबर तक इनका स्कोर पहुंच जाता है। बहुत ज़्यादा किस्मत अच्छी रही तो 23-24 नंबर भी आ जाते हैं। तो ये दूसरे टाइप के स्टूडेंट होते हैं जिन्हें सिर्फ जो हमारा टॉपिक है, जो हमारा सिलेबस है, उसके 4-5 चैप्टर अच्छे लगते हैं, आसान लगते हैं, वो इन्हें आते हैं, बाकी के चैप्टर इन्हें नहीं आते हैं, तो 20-22 नंबर पर जाकर अटक जाते हैं। और तीसरे टाइप के वो अभ्यर्थी होते हैं जिन्हें कुछ भी नहीं आता है, जिन्हें कुछ भी नहीं आता है। अगर 30 नंबरों के में आप पूरे प्रश्न पत्र में सिर्फ बी विकल्प चुनकर बी विकल्प को ही निशान टिक लगाएंगे तो ऐसी कंडीशन में आपका 7 नंबर तो आ ही जाता है, और हो सकता है 1-2 चैप्टर पढ़ भी लिया हो, 2-4 प्रश्न सही हो जाए, तो ये कुल मिला के 10 12 13 नंबर तक पहुंच जाते हैं गिरे से गिरे कंडीशन में। तो इस हम लोग का जो टारगेट है, ये जो पहले नंबर के स्टूडेंट हैं जिन्हें गणित आती है, इनको लेकर नहीं चलना है, इनको छोड़ देना है। हमारे जो टारगेट हैं, टारगेट इस दो टाइप के हमारे स्टूडेंट टारगेट हैं। ऐसे स्टूडेंट जिन्हें 2 4 5 चैप्टर आता है, बाकी के चैप्टर कठिन लगते हैं, 15 16 17 18 20 नंबर तक जाकर रुक जाते हैं। दूसरे टाइप के वो स्टूडेंट जिन्हें कुछ भी नहीं आता है, 10 12 15 नंबर भी लाने जिनके लिए बहुत ज़्यादा बोझ बन गया है। तो ऐसे दो स्टूडेंट के लिए हम लोग टारगेट बनाने वाले हैं। 30 दिन का टारगेट रहेगा, 30 दिन में आपकी पूरी गणित खत्म करना है। और पूरी गणित मतलब जो भी आपका सिलेबस है उस सिलेबस के एक एक टॉपिक को ख़त्म करेंगे, 30 दिन साथ में बने रहिएगा और 30 दिनों में आपकी पूरी मैथ खत्म होने वाली है। इसी the master Prakash classes YouTube channel पर आपकी पूरी मैथ खत्म होगी। जैसा कि अगर आप पुराने हमारे वीडियो देखेंगे तो हम वास्तव में मैथ के ही अध्यापक हैं। इससे पहले लखनऊ में एसएससी सीजीएल तक की कोचिंगों को हम लोग पढ़ा चुके हैं, तो मैथ में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। 30 दिन पर्याप्त समय होता है, 30 दिन में आपकी मैथ खत्म हो जा हो जाएगी। और यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि हम लोग ख़त्म किस प्रकार से करेंगे। ध्यान दीजिएगा, हम लोग यहाँ पर आपको टॉप बनाने के लिए तैयारी नहीं करेंगे, यानी कि 25, 27 नंबर, 28 नंबर, 29 नंबर इस प्रकार लाने की तैयारी नहीं करेंगे, क्योंकि इसके लिए आपको हाई स्कूल स्तर की गणित पढ़नी पड़ेगी और उस हाई स्कूल स्तर की गणित पढ़ने का अब आपके पास समय नहीं है। मोटा मोटा मान के चलिए, अगर आप 30 दिन साथ में लगातार बने रहते हैं तो आपके लगभग 25 नंबर बन जाएंगे, ठीक है। और अगर जो ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें थोड़ा बहुत गणित आती है, यानी कि 24-25 नंबर आता है, वो भी इस वीडियो लेक्चर को देखेंगे तो उनके भी 27-28 नंबर तक आ सकते हैं। तो जो ऐसे स्टूडेंट जो गणित में बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, ऐसे स्टूडेंट जिन्हें गणित में 2-4 चैप्टर आते हैं, ऐसे सारे अभ्यर्थियों के लिए ही हम लोग गणित का कोर्स लॉन्च करने वाले हैं। अब यहाँ पर थोड़ा बहुत सीख लेते हैं कि हम लोग अपने जो प्रैक्टिस सेट में क्या-क्या करने वाले हैं। तो प्रैक्टिस सेट में देखिए, पहले ऊपर से आते हैं। प्रैक्टिस सेट में भैया, क्योंकि आप यूपी टेट का फॉर्म भर रहे हैं और यूपी टेट के फॉर्म भरने के लिए का आपको कक्षा छः पढ़ना ही पड़ेगा। कक्षा छः में आपका जो सिलेबस दिया गया है उसके अकॉर्डिंग बहुत सारे प्रश्न आपको कक्षा छः की बुक में मिल जाएंगे। यानी कि कक्षा छः की बुक में हम लोग क्या करेंगे, पूरी कक्षा छः नहीं पढ़ना है। ये हम मत सोचिएगा कि ये जो आपकी बुक है ये प्राथमिक स्कूलों में, प्राइमरी के स्कूलों में चलती है, इसके पूरे चैप्टर को नहीं पढ़ना है। इसमें इस कन्फ्यूजन में मत रहिए कि पूरा चैप्टर पढ़ना, पूरा कक्षा छः की बुक पढ़ना, नहीं। इसके जो कॉन्सेप्ट, जो टॉपिक आपको सिलेबस में मिलेंगे वही पढ़ना है। इसी प्रकार कक्षा सात में आइएगा, कक्षा सात में आपको प्रतिशत मिल जाएगा, ठीक है, लाभ हानि मिल जाएगा और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज, बहुत सारी चीज़ें आपको कक्षा सात में मिल जाएंगी। वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको पढ़ पढ़ना है। कक्षा आठ में आएंगे, आपको शांत दशमलव, अशांत दशमलव और संख्या पद्धति के बहुत सारे सवाल और बीजगणित के बहुत सारे सवाल जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है वो आपको कक्षा आठ की बुक्स में मिल जाएगा। तो इस प्रकार कुछ टॉपिक कक्षा छः से, कक्षा सात से, कक्षा आठ से पढ़ना है। यकीन मानिए अगर कक्षा छः, सात, आठ भी आप अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो बीस बाईस नंबर आपके कन्फर्म हो जाएंगे, पक्का हो जाएंगे। तो इसके कुछ इन कुछ टॉपिक इन तीनों बुकों से हमें पढ़ना है, प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। दूसरे आपको क्या पढ़ना है, तीस दिन के अंदर ये जो शारदा पब्लिकेशन की बुक है, जिसके राइटर कौन है, S D Yadav. S D Yadav भाई साहब जो इसके राइटर हैं, इस एस डी यादव की बुक को आपको लगाना है। शारदा पब्लिकेशन की बुक है और इस एस डी यादव की बुक को आपको लगाना है मात्र तीस दिनों में। मात्र तीस दिनों में हमें इस बुक को ख़त्म करना है, चाहे एक घंटे का लेक्चर बनाना पड़े, चाहे दो घंटे का लेक्चर बनाना पड़े, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन तीस दिनों में इस शारदा पब्लिकेशन की बुक को हमें ख़त्म करना है। जो कि ऐसे अभ्यर्थी जो गणित में कमज़ोर हैं या पहली बार गणित पढ़ रहे हैं, ऐसे सारे अभ्यर्थियों के लिए ये बुक एक तरह से वरदान है, क्योंकि इसमें बेसिक बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया है।
तो एक महीने में क्या करना है, एक महीने में हमें कक्षा छः सात आठ में जो टॉपिक मिलेंगे उन्हें ख़त्म करना है, इस शारदा पब्लिकेशन की बुक को ख़त्म करना है और बेसिक समझते हुए ख़त्म करना है। यकीन मानिए गणित आपको इस तरीके से पढ़ाई जाएगी कि आप अंक गणित में फार्मूले लगाना भूल जाएंगे, फार्मूले रटना भूल जाएंगे। बिना फार्मूले के आपको सब कुछ पढ़ाया जाएगा। प्रतिशत से हम लोग स्टार्ट करेंगे, परसेंटेज, उसके बाद लाभ हानि, फिर चक्रवृद्धि ब्याज, और ये पूरा परसेंटेज, पूरा लाभ हानि, पूरा चक्रवृद्धि ब्याज बिना किसी फार्मूले के पढ़ाया जाएगा। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी ये सारे वीडियो लेक्चर होने वाले हैं। यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको लगातार वीडियो मिलती रहे। तो बाकी की हम लोग रणनीति, बाकी की हम लोग प्लान बाद में बताएंगे। एक या दो दिनों में आपका ये जो गणित का वीडियो लेक्चर है ये स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो 30 दिनों का प्लान है, 30 दिनों में आपको पूरी गणित खत्म करनी है। अगर आपको गणित कमज़ोर लगती है, आपको गणित बहुत ज़्यादा कठिन लगती है, ऐसी कंडीशन में आप हमारे साथ जुड़िए और 30 दिनों में आपको रिजल्ट पता चल जाएगा कि आपकी गणित कम से कम 20-25 नंबर तक आप पहुंच जाएंगे यूपी टेट में। और सुपर टेट में ऐसे लोग पिछली परीक्षाओं में फेल हो गए हैं जिनकी गणित बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। गणित ने बहुतों लोगों को धोखा दिया है और गणित में ही रोने वाले स्टूडेंट हैं, क्योंकि मनोविज्ञान हर कोई पढ़ सकता है, हिंदी भी हर कोई पढ़ सकता है, पर्यावरण अध्ययन भी हर कोई पढ़ सकता है, लेकिन गणित हर इंसान नहीं पढ़ सकता है। गणित में बहुत सारे लोग लटक गए हैं। लटकने के मतलब उनका सात और आठ नंबर रह गया है यूपी टेट में, जो कि बीस नंबरों की गणित आती है। तो इस हिसाब से आपको गणित का सिलेबस आपको पता चल चुका है, गणित का आ, बाकी की चीज़ें आपको पता ही हैं। हम लोग बस एक दो दिन में स्टार्ट करते हैं। आप यूट्यूब चैनल के साथ लगातार जुड़े रहिए और इस गणित को एक बेहतरीन तरीके से पढ़ने का मज़ा लीजिए। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी वीडियो लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।